दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि यदि आपके घर में मीटर लगा हुआ है तो आप अपने bijli bill को मीटर, जो मीटर रसीद मिलता है उससे आप कैसे मिलाएंगे कि आपके घर में जो बिल मिल रहा है वो सही यूनिट है या कुछ ज़्यादा है, कैसे आप चेक करेंगे, सब कुछ डिटेल में इस वीडियो में लाइव प्रूफ आपको करके दिखाने वाला हूं। तो कैसे चेक करना है तो देख सकते हैं यहाँ पे हम अपने रीडिंग का कैमरा ले रहे हैं दोस्तों, और यहाँ पे एक बटन है, देख सकते हैं इस बटन पे आपको क्लिक करना है दोस्तों, इस बटन पे आपको क्लिक करना है, देख सकते हैं यहाँ पे ऐसे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको क्लिक करके देख लेना है। और यहाँ पे देख सकते हैं चल रहा है कुछ इस तरीका से आपको क्लिक करना है। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे सात सौ चौवालीस kwh, ये जब से आप मीटर लिए हैं उस समय का आपका ये रीडिंग बता रहा है, जब से आपके घर में कनेक्शन लगा है उस समय का है। अब आप इसे कैसे चेक करेंगे कि आपका बिल कितना आया है, कैसे, सब कुछ इस वीडियो में आपको लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूं। तो बने रहे वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों ये जो बिल है यहाँ पे देख सकते हैं बिल मतलब ड्यूज जो है, बिल ड्यूज यहाँ पे देख सकते हैं चौंतीस दिन यहाँ पे दिखाई दिखाया जा रहा है, चौंतीस दिन यहाँ पे। और यहाँ पे जो रीडिंग है दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं छः सौ तिरासी से यहाँ पे देख सकते हैं सात सौ उनतीस यहाँ पे रीडिंग ये जो दिखाया जा रहा है। और यहाँ पे हम इसको मतलब हमारा कितना रीडिंग आया है, कितना मतलब बिल, तो यहाँ पे देख सकते हैं टोटल घटाइएगा तो यहाँ छियालीस यूनिट आपका आया है। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे छियालीस यूनिट आया है और छियालीस यूनिट का बिल अपना आप जोड़ लीजिएगा। जैसे आपके राज्य में राज्य के अनुसार आपके bijli bill लगते हैं तो आप जिस स्टेट से होंगे उस स्टेट का मतलब आपका जो होगा बिल उस स्टेट से आप जोड़ लेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि हमारा कितना बिल आया है छियालीस यूनिट का, पर यूनिट कैसे आपका बिल चल रहा है उस पर आपको लिखा होगा मीटर पे, आप जोड़कर आप अपना कैलकुलेट कर कर और ये चीज़ मिला सकते हैं आप अपने bijli bill से कि हमारा bijli bill में जो फोटो खींचा गया वो सही है या कुछ जो मीटर वाले आए बिल देने वो गलत खींच के दे रहे हैं, कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा तो नहीं ले रहे हैं। तो आप इस, इस तरीके से आप अपने मिला सकते हैं और चेक कर सकते हैं खुद से और जांच कर सकते हैं। हम वीडियो में इसी meter reading के बारे में बता रहे थे कि आप meter reading कैसे चेक कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों, उम्मीद है कि वीडियो आप सबको बहुत ही पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।